दोस्तों, आज जो वीडियो बना रहा हूँ ये स्नेक प्लांट के उसमें है। स्नेक प्लांट जो है आजकल इसकी डिमांड भी बहुत ज़्यादा हो गई है, क्योंकि स्नेक प्लांट जो है घर पे अगर हम लगाते हैं तो ये एयर प्यूरीफायर का काम करता है। जितने भी घर में हार्मफुल गैसें होती हैं, जैसे हम कोई खाना बनाते हैं या घर पे कुछ आ, कोई चीज़ अगरबत्ती या कुछ भी जलाते हैं, धूप वूप, जितनी हार्मफुल गैसें होती हैं उनको ऑब्जर्व करता है ये प्लांट और ऑक्सीजन को प्यूरीफाई करता है। तो इस प्लांट की जो आप घर पे लगाते हैं तो इसको बेडरूम में भी लगा सकते हैं और अपने किचन में भी लगा सकते हैं और अपने कोई भी लिविंग रूम में कहीं भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये जो है ऑक्सीजन प्लांट भी कहा जाता है इसको। ये ऑक्सीजन आपको अच्छी देगा और जो हवा है उसको शुद्ध करता है। तो स्नेक प्लांट आप घर पे अगर लगाना चाहते हैं तो मैं इसका एक तरीका बताऊंगा आपको कि इसको घर पे कैसे लगाया जा सकता है और किस तरीके से इसकी कटिंग लगाई जा सकती है या इसके जो बेबी प्लांट होते हैं उनको किस तरीके से आप घर पे लगा सकते हैं। अगर आप नर्सरी से ला रहे हैं तो उसके बारे में भी बताऊंगा कि आप इसको कैसे पॉट में लगाएंगे और कैसी मिट्टी उसके लिए चाहिए होगी। वीडियो में बने रहिए और जो चैनल में मेरे नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, अगर आपने अगर घर पे स्नेक प्लांट लगाया नहीं है तो आज मैं एक तरीका बता रहा हूँ, आप इसको ज़रूर लगाएं स्नेक प्लांट को, क्योंकि ये एयर प्यूरीफायर का, का काम करता है। आप घर में इसको कहीं पर को भी रख सकते हैं, indoor plant के तौर पे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। indoor plant ही होता है पौधा। ये देखिए मेरे पास जो वैरायटी है, इसमें देखिए मैंने एक पौधा लगाया था और देखिए इसमें ग्रोथ कितनी अच्छी हुई। इसमें अलग-अलग इतने प्लांट निकल चुके हैं और ये कुछ बेबी प्लांट भी आ रहे हैं। देखिए अगर आप डायरेक्ट बेबी प्लांट लगाना चाहते हैं तो देखिए अगर ये इसको, ये जो बेबी प्लांट होता है जो इसमें नई ग्रोथ आती है उसको आप इस तरीके से निकालेंगे। ये देखिए इसमें कितनी जड़ें आ गई हैं। एक तरीका तो ये होता है अगर आपको कहीं से मिलता है स्नेक प्लांट तो उसमें जो बेबी प्लांट आए रहते हैं, छोटे से पप वगैरह जो आए रहते हैं, उनको निकाल के आप कहीं पर को कोई कैसी भी मिट्टी में लगा सकते हैं। और एक तरीका मैं आपको और बताऊंगा इसको कटिंग से कैसे लगाया जाता है। आप जब पौधे की जब कोई पौधा देखते हैं, देखिए जैसे ये है, तो इसमें जो मिच्योर जो स्टेम है, देखिए मिच्योर है, और जो ये है प्री मिच्योर है, ये इसको नहीं लगाएंगे आप क्योंकि ये बहुत मुलायम है। और जो हार्ड टाइप की हो जाती है, ज़्यादा ग्रीनरी हो जाती है, जो ज़्यादा डार्क ग्रीन हो जाती है, वो मिच्योर होता है, उसको आप लगा सकते हैं। तो आज मैं तरीका बताऊंगा आपको किस तरीके से लगाते हैं, क्योंकि आप अगर जो एक प्रीमिच्योर जो स्टेम होती है ये हल्की सी हल्की ग्रीन होगी, थोड़ी सैडी ग्रीन होगी, और जो डार्क ग्रीन होंगी, देखिए जैसे डार्क ग्रीन है ये मिच्योर है, तो इसकी जो आप कटिंग लेंगे इस तरीके से लेंगे। आप घर पे लगाते हैं, कहीं से लेके आ रहे हैं, तो आप कोई प्री प्री मिच्योर नहीं लेकर जो मिच्योर प्लांट है उसकी आप नीचे से कटिंग कर देंगे इस तरीके से।
इस तरीके से आप देखिए इसकी कटिंग ले लेंगे और जो कटिंग है इसके आप देखिए छोटे टुकड़े करने हैं। इस तरीके से आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। इसके इतने छोटे टुकड़े कर देंगे आप। और ध्यान देना है कि जो नीचे वाला हिस्सा है वही लगेगा, क्योंकि उसी में जड़ बनेंगी। आप ऊपर वाला हिस्सा लगाएंगे तो उसमें जड़ नहीं बनेंगी। जैसे ये नीचे वाला हिस्सा है, मैंने इस तरीके से इस रखा है। आप इसमें से जितनी कटिंग आप लगाना चाहते हैं छोटी-छोटी आप कटिंग कर दीजिए। स्नेक प्लांट जो है आप अगर नर्सरी से लाएंगे तो बहुत महंगा पड़ता है। अगर आप घर पे अगर इसको इस तरीके से लगाएंगे तो आपके बहुत सारे प्लांट बन जाएंगे। ये देखिए मैंने इतनी कटिंग ले ली है। आप अपने हिसाब से जितनी आपको चाहिए कटिंग उस प्रकार से कटिंग ले सकते हैं आप। और इसको लगाना किसमें देखिए, ये आप रेता लीजिए, जो कंस्ट्रक्शन साइड में रेता आता है वो ले लीजिए, या आप कहीं नदी से कहीं से रेता ला सकते हैं तो आप वो ले लीजिए। रेते में कुछ नहीं मिलाना है आपको। और रेता जो है इसके लिए अच्छी जो इसमें जड़ें बनती हैं उसके लिए अच्छा काम करता है, इसमें फंगस भी नहीं लगता है। तो आप जो रेता लेंगे उसको पानी से भिगा देंगे और इसकी जो कटिंग जो आपने ले रखी उसमें देखिए जो एलोवेरा है, एलोवेरा का जो जेल है उससे फंगस नहीं लगेगा इसमें, और इसकी जो है रूट भी अच्छी आएंगी, इससे रूट ग्रोथ का भी काम करेगा ये। तो एलोवेरा लेंगे आप, एलोवेरा का जो जेल है आप उसमें इसको लगा देंगे। नीचे का हिस्सा जो आपने कटिंग कर रखा उसका नीचे का हिस्सा आप एलोवेरा जेल में लगा देंगे। और इसको इस तरीके से देखिए, इस तरीके से आप लगा सकते हैं। एलोवेरा जेल के अलावा अगर आप रूटिंग हार्मोन है आपके पास तो आप रूटिंग हार्मोन भी यूज कर सकते हैं। रूटिंग हार्मोन मैं जो है ऑर्गेनिक तरीके से बता रहा हूँ आपको, घर पे ही आपके ये मिल जाएगा आपको एलोवेरा, तो आप एलोवेरा में लगा सकते हैं। इसकी जितनी कटिंग है वो सब ग्रो हो जाएंगी। एलोवेरा में अच्छा जो है रूटिंग हार्मोन का ही काम करता है। तो इस तरीके से आप इसकी सारी कटिंग लगा देंगे। ये कटिंग जो है आप इसमें इसको जो मैंने इसमें जो लंबी कटिंग है, ज़्यादा अगर हम लंबी लेते हैं कटिंग तो हिलने का डर रहता है। कोई भी आप कटिंग लगाते हैं तो उसको ज़्यादा लंबी ना रखें, क्योंकि हिलेगा तो आपकी जो रूट है वो डिस्टर्ब होंगी और बन नहीं पाएंगी। और देखिए इसमें आठ दस दिन के अंदर रूट आ जाएंगी। इस तरीके से आप इसकी कटिंग लगाइए और इसमें जो है हल्का पानी डाल देंगे। मैंने इसमें जो है रेते में पानी पहले से डाला था, इसलिए मैं इसको आप ऐसी जगहों में रख दूंगा, छाया वाली जगहों में, जहाँ इसमें कोई हिल ना पाए और अच्छे से इसमें रूट आ जाए उसके। तो इस तरीके से आप जो है स्नेक प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं अपने घर पे ही। आपको नर्सरी से लाने की ज़रूरत नहीं है, आप कहीं से अगर आपको मिलता है तो आप इस तरीके से लगा सकते हैं। और एक तरीका जो मैंने आपको बताया था, ये जो ये जो पप निकलते हैं, इसके जो बेबी प्लांट निकलते हैं, इसको भी आप लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने कुछ जो है कटिंग लगाई थी, इनका ये ग्रोथ है, देखिए इतनी अच्छी हो गई है। इनको अभी दो तीन महीने, दो या तीन महीने हो रहे हैं लगभग लगभग मैंने कटिंग से लगाए थे और इसमें इतनी अच्छी ग्रोथ हो गई है। इसको मैं अब ट्रांसप्लांट करूँगा बड़े पॉट में।
और कुछ जो है indoor plant के रूप में इसका यूज़ करूँगा। तो ये देखिए मैं जो ये इसका बेबी प्लांट निकला है इसको लगा रहा हूँ। देखिए इसके लिए मिट्टी जो लेनी है आपको, इसमें थोड़ा रेता होना चाहिए मिक्स, और थोड़ा कोकोपीट अगर आपके पास है तो कोकोपीट मिला सकते हैं। अगर कोकोपीट नहीं है तो राइस हस्क मैंने मिला रखा है इसमें, और थोड़ी सी गार्डन सॉइल, उसमें आप इसको लगा दीजिए, ये अच्छी ग्रोथ कर लेगा और आप इसको indoor plant के रूप में लगा सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आप इसको लगा सकते हैं। इसमें पानी ज़्यादा देने की भी आवश्यकता नहीं है। अगर आप इसमें आठ दस दिन में भी पानी देंगे तो इसके लिए बहुत है, पर्याप्त हो जाता है। तो इस तरीके से आप snake plant लगा सकते हैं। तो आज का आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आगे मैं ऐसी वीडियो बनाते रहूँगा। धन्यवाद।